ओम नमः शिवाय, जय महाकाल। दोस्तों दोस्तों धनतेरस और दिवाली का इंतजार लाखों करोड़ों लोगों को होता है, क्योंकि इस दिन हम माँ लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए तरह तरह का सामान, अपनी ज़रूरत का सामान अपने घर में लेकर आते हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं कि पांच ऐसी चीज़ें जिनको खरीदने से हमारे घर में गरीबी और दरिद्रता आती है। धनतेरस के दिन माँ लक्ष्मी और भगवान धनवंतरी की पूजा की जाती है, तो इस दिन गलती से भी इन पाँच चीज़ों को खरीद करके अपने घर में मत लाना, क्योंकि ये चीज़ें आपके घर में दुर्भाग्य, गरीबी और अपशकुन लेकर आती हैं। दिवाली से दो दिन पहले धनतेरस आता है। हर साल कार्तिक महीने के कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी तिथि को ये त्यौहार मनाया जाता है। इस दिन हम माँ लक्ष्मी और धन्वंतरी की पूजा करते हैं। इस बार ये त्यौहार उनतीस अक्टूबर को मनाया जाएगा। इस दिन बर्तन खरीदते हैं, सोना चांदी खरीदते हैं या अपनी ज़रूरत का कुछ भी सामान हम खरीद कर घर में लेकर आते हैं। लेकिन गलती से भी कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जो धनतेरस के दिन नहीं खरीदनी चाहिए, जिनका हमको पता नहीं होता और हम इन चीज़ों को खरीद कर अपने घर में लेकर आते हैं। लेकिन ये चीज़ें घर में अशुभ नक्षत्र शुरू कर देते हैं, जिसके कारण हमारे परिवार पर आर्थिक संकट बन पड़ता है या हमारा दुर्भाग्य शुरू हो जाता है। तो चलिए जानते हैं कौन सी वो चीज़ें हैं जो धनतेरस के दिन भूल कर भी नहीं खरीदनी चाहिए। ज्योतिष शास्त्र की माने तो धनतेरस पर कभी भी प्लास्टिक की से बनी चीज़ें खरीद कर घर में नहीं लेकर आनी चाहिए। ये चीज़ें वास्तु के हिसाब से शुभ नहीं मानी जाती। इन चीज़ों को घर में लाने से नकारात्मक ऊर्जा का प्रवेश घर में होता है और घर में सकारात्मक ऊर्जा बाधा आती है। धनतेरस पर इन चीज़ों को खरीदने से बचना चाहिए। आप इन चीज़ों को कभी भी खरीद सकते हैं, कभी भी खरीद कर लेकर आइए, लेकिन धनतेरस के दिन, ये दिन माँ लक्ष्मी का होता है, तो इस दिन ऐसी कोई भी चीज़ अपने घर में खरीद कर ना लाएं कि आपके आपको आर्थिक तंगी का सामना करना पड़े या आपके घर में गरीबी और दरिद्रता है। इसके अलावा कोई भी पुरानी चीज़ धनतेरस के जैसे शुभ दिन पर नहीं खरीदनी चाहिए, क्योंकि इन चीज़ों को लाने से आपके घर में नकारात्मक ऊर्जा आती है। पता नहीं किसका पुराना सामान है, किसके घर से निकल कर आया है, और उन चीज़ों को जब आप अपने घर में लेकर आते हैं तो उनके साथ वो नेगेटिविटी भी आपके घर में चली आती है। ये चीज़ें आपके घर में परेशानियां लेकर आ सकती हैं। कोशिश कीजिए कि इस त्यौहार पर नई और साफ़ सुथरी चीज़ों को लाकर ही अपने घर में रखें, जिससे साल भर आपके घर में बरकत रहे और आपके घर में माँ लक्ष्मी का प्रवेश हो, आपके घर में खुशियाँ आए। धनतेरस के दिन काला रंग खरीदने से बचना चाहिए। काला रंग का कोई भी सामान, जूते, चप्पल या कोई भी रंग का कपड़ा काले रंग का ऐसा ना खरीदे, क्योंकि काला रंग अशुभ माना जाता है। इस दिन काले रंग का कोई बैग है, जूते, कपड़े परिवार के लिए शुभ नहीं माने जाते। इन चीज़ों को आप कभी भी खरीद सकते हैं। खास करके शनिवार के दिन भी काला रंग खरीदने से मना किया जाता है। इसके अलावा कांच के बर्तन, हम लोग शॉपिंग करने जाते हैं तो वहाँ से कुछ ना कुछ हमें पसंद आ जाता है, कोई फ्लावर पॉट है या कोई बर्तन है, कोई सेट है, तो कांच के बर्तन इस दिन नहीं खरीदने चाहिए, क्योंकि कांच का बर्तन जो होता है वो आसानी से टूट भी जाता है और लाते वक्त अगर ये बर्तन आपके घर में टूट जाता है तो इस लिहाज से धनतेरस पर कोई भी ऐसी चीज़ ना खरीदें जो आपके घर में टूटे। इन चीज़ों को इस दिन खरीदने से बचना चाहिए। इन चीज़ों को लाने से आपके घर में परिवार की सुख शांति जा सकती है। इसीलिए इन चीज़ों को लाने से घर में मना किया जाता है, ताकि आपके घर में कोई चीज़ टूटे ना, क्योंकि कांच का टूटना अशुभ माना जाता है और आप भी नहीं चाहेंगे कि किसी शुभ दिन पर आपके घर में कोई भी ऐसा सामान टूटे या आप सामान लेकर आते हैं तो ऐसी गलती करने से हमेशा बचना चाहिए। इसके अलावा लोहे का सामान, वास्तु के मुताबिक धनतेरस पर लोहे से बनी चीज़ों को खरीदकर घर में नहीं लाना चाहिए। ये चीज़ें शुभ नहीं मानी जाती है। धनतेरस पर कोई भी नुकीली चीज़ खरीदने से बचना चाहिए, क्योंकि इन चीज़ों को लाने से लोहा जो होता है वो शनि का कारक होता है। इस दिन शनि और राहु केतु से जुड़ी कोई भी चीज़ अपने घर में लेकर ना आए। धनतेरस पर पूजा का शुभ मुहूर्त की बात करें तो धनतेरस इस बार त्रयोदशी तिथि की शुरुआत 29 अक्टूबर मंगलवार को सुबह साढ़े दस बजे से शुरू होगी और इसका समापन बुधवार 30 अक्टूबर को दोपहर एक बजकर सत्रह मिनट पर होगा। धनतेरस पूजा के लिए शुभ मुहूर्त उनतीस अक्टूबर को शाम छह बजकर इकतीस मिनट से आठ बजकर तेरह मिनट तक का रहेगा। एक घंटा इकतालीस मिनट तक का समय है। इस समय पर आप भगवान धनतरी, गणेश, लक्ष्मी और कुबेर जी की पूजा कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों धनतेरस पर कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जो आपके घर में टूटा फूटा सामान है, कोई भी बंद पड़ी घड़ी है या बंद टूटा फूटा शीशा है, इन्हें तुरंत घर से बाहर कर दीजिए, क्योंकि ये चीज़ें जो होती हैं घर में नकारात्मक ऊर्जा को बढ़ाती हैं। इन चीज़ों को दिवाली पर धनतेरस पर घर में रखना शुभ नहीं माना जाता। तो दिवाली से पहले, धनतेरस से पहले कोशिश कीजिए कि अपने घर से टूटा फूटा शीशा है या कोई बंद पड़ा इलेक्ट्रॉनिक सामान है, रिमोट है, टीवी है, इन चीज़ों को तुरंत घर से हटा दें, क्योंकि ये चीज़ें रखने से घर में दरिद्रता आती है। इसके अलावा कोई भी फटे पुराने कपड़े, जूते, चप्पल दिवाली से पहले हटा दीजिए। ये चीज़ें हटाने से आपके घर में माँ लक्ष्मी का प्रवेश होगा, क्योंकि दिवाली से पहले हम साफ़ सफाई करते हैं। तो इन चीज़ों को अपने घर में भूल कर भी ना रखें। अगर आप भी अपने घर में माँ लक्ष्मी का प्रवेश चाहते हैं, अपने घर की में बरकत चाहते हैं, खुशियाँ चाहते हैं, तो इन चीज़ों को धनतेरस पर खरीदने से बचें और जो आपके घर में बेकार पड़ा सामान है, बंद पड़ी घड़ी है, उसको सही करा लीजिए। टूटा फूटा कांच है, इलेक्ट्रॉनिक का सामान है, उसे तुरंत घर से बाहर कर दीजिए। उम्मीद करती हूँ दोस्तों वीडियो में दी गई जानकारी आप सबके काम आएगी। वीडियो से आप लाभ उठाएंगे। वीडियो अगर पसंद आई तो दोस्तों के साथ में लाइक शेयर जरूर कीजिए। ऐसी और वीडियो के लिए हमारे चैनल Satvik Mann को सब्सक्राइब करना ना भूलें। भगवान शिव के भक्त हैं तो कमेंट सेक्शन में हर हर महादेव जरूर लिखते चलिए। मिलती हूँ नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। स्वस्थ रहिए, खुश रहिए।